शुश्कार किशान भाईयों और बहनों स्वीट कॉन और बेबी कॉन लगाने का ये August और September महीना सही समय है और स्वीट कॉन बेबी कॉन साल भार लगाया जा सकता है उत्तर भारत में लेकिन दो मैना गर्मी के April और May और दो मैना ठंड के यानि कि December January को हम avoid करते हैं बाकि किसी भी टाइम स्वीट कॉन को लगाय जा सकता है स्वीट कॉन और बेबी कॉन सबजी के तौर पे, सूप के तौर पे या स्नेक्स के तौर पे इस्तिमाल होता है और sweet corn baby corn का जो कॉब होता है उसमें प्रचूर मात्र में vitamins, minerals और fiber पाया जाता है पूसा संस्तान ने दो शंकर sweet corn variety develop की है इसका नाम है पूसा super sweet corn 1 और पूसा super sweet corn 2 इनके बीजदर है करीब 8 kg प्रती हेक्टर और 35 से पंक्ती की दूरी 60 cm और पौदे से पौदी की दूरी करीब 25 से 30 cm रखा जाता है sweet corn करीब 20 से 24 दीन परागन के बाद तैयर होता है और पूरा तैयरी में करीब 70 से 75 दीन लग जाता है और sweet corn के मिठास करीब 18 से 20 परसंट होता है और एक अच्छी फसल से करीब 10 से 12 टन sweet corn और 25 से 30 टन हराब 4 मिल सकता है पूसा संस्तान में बेबी कर्ण के एक शंकर प्रजाती विक्सित किये है जिसका नाम है ABSH4-1 यह एक male sterile baby corn है बेबी कर्ण में जो पूरुषफुल उपर होता है उसका परागन जब बेबी कर्ण का सिल्क में गिरता है तो दाना बनना शुरू हो जाता है जिसके चलते बेबी कर्ण का क्वालिटी खराब हो जाता है लेकिन यह जो male sterile baby corn हमने बनाया है इसमें पराग की तैयारी नहीं होता है इसके चलते डी टसलिंग यानि की पूरुषफुल निकालने की जो प्रक्रिया है उसकी जरूरत नहीं होता है और उसके चलते करीब 8-10,000 रुपय प्रती हेक्टर की बचत होती है इस बेबी कॉर्ण के बीजदर करीब 30 kg प्रती हेक्टर है और 35-50 की दूरी 60 cm और पौदे से पौदे की दूरी 15 cm रखा जाता है बेबी कॉर्ण तैयर होने में करीब 50-60 दिन लग जाता है और एक अच्छा फसल से करीब 21-22 क्विंटल प्रती हेक्टर बेबी कॉर्ण और करीब 25-30 टन हरा चरा मिल सकता है स्वीट कॉर्ण और बेबी कॉर्ण में जो अधिक समस्या है वो है फॉल आर्मी वाम के फॉल आर्मी वाम एक कीरा है जो की उपर पत्ते को काट देता है जिसके चलते वो बर नहीं पाता है तो फॉल आर्मी वाम को कंट्रोल करने के लिए इसका जो बीज है इसको फो टन्स अडो करके किमिकल आता है जो 6 ml प्रती kg बीज में मिलाए जाता है जिसके चलते हैं उगाई के करीब 15-20 दिन तक Fall Army 1 से इसका protection मिल जाती है बाद में कोराजन या डेलिगेट दोनों में से कोई भी chemical करीब 0.4 ml या 0.5 ml प्रती लीटर पानी में मिलाके उसको छेकाओ किया जाता है जिसके चलते हैं Fall Army 1 का काफी हत्तर कंट्रोल हो जाता है बोट बेबी कॉर्ण और स्वीट कॉर्ण एक लाव दैख फसल है और प्रती हेक्टर करीब 70,000 से 80,000 रुपय की लाव हमारे किसान मंदों को मिल सकता है